बनाने की जो प्रक्रिया है इसमें हम क्रेसर डस्क, सिमेन और बेबी चिप्स जो आग्रिगेट होता है इसको मिक्स को एक वाइबरेटिंग टेबल के उपर 40 सेकेंड के लिए वाइबरेट किया जाता है और फिर उसको सेब के लिए मोल के उपर ट्रांसफर किया जाता है और ये मोल पे अगले 24 घंटे तक सिर्फ क्यूरिंग होता है 24 घंटे के बाद इस टाइल को निकाल करके एक पानी की टंकी में जिसको क्यूरिंग टैंक बोलते हैं उसमें डालते हैं नेक्स 7 days के लिए और seven days के बाद ये टाइल निकलने के बाद और sun dry में naturally सूखने के बाद इसको उप्योग के लिए ये तयार हो जाता है Generally इस टाइल से आपको धालदार छट बनाने के लिए काम आता है जो कि खासकर ग्रावीन और सेमी अर्बन एरिया में लोग यूज करते है झालदार शाइल पूज करते है झालदार छोज करते है